इस वीडियो में मैं आपको silver के उपर analysis करके बताने वाला हूँ कि आने वाले trading session में silver के उपर क्या moment देखने को मिल सकती हैं, बहुत से लोग buy side फजगे होंगे, वो कहाँ पर average कर सकते हैं, और यहां पर कोई एक strategy बताने की कोशिश करगा, उस strategy के base के उपर अपना loss जरूर cover कर सकते हो, लेकिन आपको थोड़ा mode यह इस्टार रखना पड़ेगा, और आप अपनी position को जैसे loss में है, तो आप easily cover कर सकते हो, रही बात आप silver के अंदर intraday करना चाते हो, यार intraday से small amount में मारजी के साथ trade करना चाते हो, तो आख्ता FX के तुरू आप trading account open कर लीजे, एकदम 1000 रुपे से लेखे, 2000 रुपे के बीच में आपका एक single lot आ जाएगा, तो उसके तुरू आप trading start कर सकते हो, small amount से, और कुछ दिन आपको demo trade भी कर सकते हो, demo trade के लिए एकदम free है, कोई charges नहीं है, एकदम demo trade कर लीजे, उसके बाद जैसे आपको practice अच्छा हो जाएगा, और आपको clear cut पता चलेगा, order कैसे लगाना है, तो आप वहापे trading start कर सकते हो, live market के उपार, और रही बात यहाँ पे कोई भी doubt आता है, regarding to demo account opening के लिए, आप मुझे ज़रू WhatsApp कर लीजे, call मत करें, WhatsApp करें, 9797-777-32192 पर call कर सकते हो, sorry, WhatsApp कर सकते हो, regarding to demo account opening, रही बात अभी analysis के उपर focus करेंगे, 1.40% के आसपस यहाँ पे live market के अंदर गिरावट नजर आ रही है, day by day के उपर देखो गे, तभी आपको continue गिरावट नज आ रही है, तो last कुछ दिन से यहाँ पर देख सकते हो, कितने दिन से मैं यहाँ पर बताने के कोशिश करूँ का कि nonstop गिरावट कितने दिन से यहाँ पर देखने को मिर रही है, देख लेजे, यहाँ पर market के अंदर बारा अगस्ट की बात है, वाहां से 12 आगस्ट मार्केट 20 दिन होगे, nonstop यहाँ पर गिरावट नजर आ रही है, तो यहाँ पर कोई भी ऐसा दिन नहीं है, market के अंदर, market के अंदर ऐसा समझ लेकि market के अंदर trend चेंज हुआ, भी उपर देखने को मिर रही है, और आज के trading session में देखो कि तो बड़ी आसी rate candle भी बना हुआ है, और और फिर यह गिरावट आपको continue, और नीचे की तरब आपको देखने को मिला है, पिछले वाले trading session में बताया था कि market के अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट आ सकती है, क्योंकि market के अंदर जब से देखोगे, तो market के अंदर 26 डॉलर के इस पास एक high लगा था, उसके market के पिछले वाले वीडियो में बताया था कि market के अंदर आपको यह बहुत नीचे आते भी देखने को मिल सकता है, और वो वो बियुकल अभी होते हुए भी देखने को मिल रहा है, तो यहां से देख लेजे 17.50 के आसपस पास पिछले वाले वीडियो में बताया था कि 17.50 आपक तो मार्केट सस्टेंड करेगा नहीं करेगा वो तो डेली केंडल बेस के उपर पता चलेगा जब मार्केट के अंदर कैसे पता चलेगा वो भी यहां पर बताने की कोशिश करूगा कम से कम देख लिए ऐसा केंडल क्लोज होना ज़रूरी है थोड़ा सामें केंडल दिखानना सकते हैं कोई फाइदा होने वाला नहीं क्योंकि ओर और ट्रेंड देखो गए तो अभी सेलिंग प्रेशर है और विवकुल मार्केट अभी सेल पर बना हुआ है मार्केट 17 defended द्रण पर गरूर गिर और रहा तो नीचे और कितना आ सकता हूं मुझे भी नहीं पता लेकिन यहां पे मार्केट के अंधर सपोर्ट तूटे तो कितना भी नीचे मार्केट आ सकता है इसके बाद वाला जो सपूर्ट जूर्य के असपास आ रहा है 15.80 का सपोर्ट लेता है तो मार्केट फिर कंटीन जाएगा लेकिन ध्यानवे रखे बूली स्केंडल बनना चाहिए बेरे स्केंडल बनता है तो फिर मार्केट 16 डॉलर तक आस्ते हुए देखने को मिल सकता है करेंगे। अभी सिलवर एंट्री ले सकते हों यहां से मार्केट के अंदर और कितना गिरावट आसकता है उसके उपर भी फोकस करेंगे रही बात यहां पर देख लिए लबग लब 22 दिन होगे मार्केट के अंदर यहां पर गिरावट आ रही है पिछले वाला जो सपोर्ट था वहां पर फोकस करूंगा यहां पर एक लाइन ड्रॉ करता हो तो यहां पर आपको समझ में आ रहागा कि यह थोगा सा रेड लाइन में कर देता ह रहा है इसापोट के बेसे को पर देखो जो मार्केट कन्टाइन गिरावट ना जरा रहे है तो मार्केट के अगिज़कों लगाता के उम तो पिछले वाले जो गिरावट आ रही थी वहाँ से मार्केट के अंदर यहां से देख लिए तो पर्षेंटेज की बात करेंगे तो लगबागा आट से लेके दास पर्षेंट कीजरावट आ रहीते हैं तो इस लोग से यहां से में दस फर्षेंट हुआ ए तो यह का आपको भी नहीं पता मुझी भी नहीं पता और यहां पचास मार्केट सब्सक्राइब यहां पर हो सकते मार्केट यहां पर सपोट लेकर उपर जाए और यह लेवल्य तो पसपोर्ड के सब्सक्राइब ह्यां थो सब्सक्राइब कर दो सब्दोकोनियों और चलो आंज के अंदर बड़ी रमेघिए, यह बड़ी आशे क के अंदर बनना चाहिए तब आपको entry लेना है support के असपस में एक बढ़िया से bullish candle बनेगी bullish candle कहाँ पर बनेगी ध्यान में रखिए आपको कब बनेगी bullish candle 51,000 से लेके 50,000 के बीच में 1,000 से लेके 50,000 के बीच में market के ऐसी candle बनेगी तब आपको buy के entry बनाना है क्योंकि वह support के असपस market के अंदर selling pressure खत्म हो गया और buying pressure स्टार्ट हो गया यह समद लेना जिसको फ्रेश लेना है वह भी ले सकता है जिसको average करना है वह भी average जरूर कर सकते हो कहाँ पे के बीच में market आता है तो वहां पे अपने एंट्री जरूर ले सकते हो वहां पे आपको यह थोड़ा बहुत ऐसे candle इतना बड़ा candle नहीं मिलता है तो मत लेना एंट्री चोटा बोटा candle आता है ग्रीन candle तो वह आपके लिए बुलिश मार्केट नहीं होगा फिर मार्केट आप अब को आपकों और देखने को मिल सकता है तो यह आपको यह चैChat antir दो मिले की लिए सक garage पर एंट्री सकते हो यह इनलीच करके बिच करके और यह एंट्री बिच यहां पर बावन हेजर के आसपा स्पाइट चर रहा है उस रेट पर आप सिल्वर बीच के अंदर एंट्री कर लेज़ें वहां पर कोई भी एक्सपारी का डर नहीं है इस यह नसी कूट को आपको सर्च करना है यह आपको लाइव मार्केट के अंदर मिल जाएगा सुबन नौ सकते हो क्योंकि आपको अरेडी लास हो चुक रहा है तो आपको अरेडी लास हो रहा है तो आप वहां पर हेवी कॉंटीट उटा लिजी अभी यहां पर पच्छास के लिए कौन के बीच में वहां पर पर जाएगा तब अपनी पोजिशन आप एकजिट कर सकते हो तो मैंने इसकतर से का लेक्षर के अंदर तो म deputy में लॉस बुक कर लिया और जिर्वर के एंट्र कर लिया और मार्ट के अनदर में आपना Mensch कर पहुत पर Tobit अब प्रित और बींट और इस तर्क जिब अपने का सबस्कारा को था और यहांद मार्किट पर इंश्पर मार्केट जो सिलवार खाए उसके ओपर वीज स्रिक्ति कोशिए कि 118 पी किसा तब तक लिए बाइबेंगे